Hi everyone, this is Garima and welcome to my channel Little Garden. आज हम asiatic lilies के बारे में बात करेंगे और इससे पहले कि हम ये शुरू करें, आपको मैं दिखाती हूँ इन सुंदर asiatic lily के कुछ फ्लावर्स जो कि मेरे टेरेस garden पर खिले हुए हैं और ऑलमोस्ट अनरियल लग रहे हैं, बिल्कुल अनरियल कहना चाहिए। क्योंकि ये जो फ्लावर्स हैं, जब भी मैं इन्हें देखती हूँ तो ये थोड़े थोड़े प्लास्टिक के लगते हैं। आ, जिन्होंने पहले उगा रखा है उन्हें तो कॉमन ही लग रहे होंगे कि हाँ asiatic lily पहले भी देखा है हमने, ऐसा ही दिखता है। लेकिन जो पहली बार उगाएंगे या जो इस वीडियो में ही देख रहे होंगे उन्हें पता चल रहा होगा कि इसकी खूबसूरती पहली बार देखने में कितनी स्टनिंग लगती है। और आपने भी जब पहली बार इन फ्लावर्स को देखा होगा तो आपको भी बिल्कुल ऐसा लगा होगा कि वाह यार, ये दूसरा फ्लावर है other than lotus and roses जिसको देख के एकदम मतलब ये वाला मुझे अपने garden में चाहिए जैसी फीलिंग आती है। एक्चुअली हम प्लांट्स लवर को हर प्लांट को देख के ऐसी फीलिंग आती है कि हाँ हमें ये वाला प्लांट चाहिए, हमें वो वाला प्लांट चाहिए, और ऐसा करते करते हमारा पूरा garden भर जाता है। लेकिन फिर भी this is the one of the most beautiful flower of the world कहना चाहिए, जो अभी मुझे फील हो रहा है इन्हें देख के। तो चलिए इनके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। हाँ, lillium के कुछ बल्ब लगाने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये बल्ब्स हैं जिन्हें मुझे लगाना है। तो ये काफ़ी एक्चुअली एक महीने पहले आए हुए थे और काफ़ी बिज़ी होने के कारण मैं कुछ भी लगा नहीं पाई और ये इसी में ग्रो होने लगे जिस पतीले में मैंने इसे रखा था। और आप देख सकते हैं काफ़ी लंबे लंबे हो चुके हैं। हालांकि मुझे इसे काफ़ी जल्दी उगा देना था, इनका साइज़ इससे भी छोटा था, काफ़ी छोटे छोटे इसमें स्प्राउट्स थे जब मैं इसे लाई थी, और अब इसमें जो स्प्राउट्स का साइज़ है काफ़ी बड़े हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं इनमें फ्लावर भी आने वाले हैं, छोटे छोटे से इसमें जो फ्लावर के जो कलियां हैं वो दिखने लगी हैं। तो अभी मैं इसे वहाँ गमले में लगाने वाली हूँ, एक्चुअली थर्माकोल बॉक्सेस में, और उसमें मैं प्योर काउडंग कंपोस्ट का यूज़ कर रही हूँ और पुरानी मिट्टी है जिसे मैं मिक्स करके दोनों को एक साथ लगाने वाली हूँ। और काफ़ी इजीली ये उग जाते हैं और ठंड के मौसम में काफ़ी खूबसूरत इसमें फ्लावर आते हैं। तो मैं अपडेट भी इसमें ऐड करूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका जो बल्ब है कुछ ऐसा दिखता है। बहुत सारे लोग बोलेंगे ये लहसुन की तरह दिखता है, तो एग्जैक्टली बस इसके जो छिलके हैं ये प्याज, जो प्याज होते हैं उस तरह से सल्की होते हैं, और बाकी ये दिखने में लहसुन जैसा दिखता है। ये देखिए, और ऊपर से तो ये बिल्कुल पत्ते गोभी जैसा दिख रहा है।
ये देखिए, ये पुराने वाले हैं जिसमें अब स्प्राउटिंग होने लगी है, पर मैं इन सबको एक साथ लगाने वाली यहाँ पे इस थर्माकोल बॉक्स में, जहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया खाद डली हुई है और मिट्टी जो है ऐसी पुरानी वाली मिट्टी है, पुराना खाद है, जिसे मैं एक साथ मिक्स करके इसमें उसे लगा दूँगी।
तो ये देखिए, ये lillium के बल्ब जो उग चुके हैं और अब कुछ हफ्ते बाद की ये वीडियो आप देख पा रहे हैं। हालाँकि मैंने उगाते वक्त इसमें वीडियो नहीं ली थी क्योंकि काफ़ी इजी होता है उगाना। Usually what I do is मिट्टी को ऐसे सिंपली खोदती हूँ, lillium के बल्ब रखती हूँ। वो ना ज़्यादा एकदम ही नीचे होते हैं, ना ही ज़्यादा एकदम ऊपर होते हैं, बस इतने होते हैं कि आ, सड़े नहीं, ज़्यादा मिट्टी का दबाव भी ना रहे और स्प्राउट्स इजीली ऊपर आ जाएँ। साथ में आप देख सकते हैं काफ़ी लंबे इनके जो आ, पौधे के स्प्राउट्स होते हैं, इस कारण से इनके बीच बीच में आपको लकड़ी का सहारा या किसी चीज़ का सहारा देना पड़ सकता है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे देखिए काफ़ी जगह छोड़ रखी है। तो बीच बीच में मैं यहाँ पे लकड़ी लगा दूँगी और फिर उसके बाद मैं उन्हें बांध दूँगी सो that हवा चले तो ये टूट के गिरे नहीं, क्योंकि इसमें काफ़ी बड़े बड़े फ्लावर्स आते हैं। और ये देखिए हमारा इंतज़ार जल्द ही पूरा होने वाला है, इसमें सब में बर्ड्स आ चुकी हैं, तो I hope ये जल्दी खिले।
asiatic lilies को छः से आठ आवर्स की सनलाइट चाहिए होती है, क्योंकि गर्मियों में सनलाइट बहुत ही हार्श होती है, इसलिए इंडिया में इन लिलीज़ को ठंड के मौसम में उगाया जाता है। तो सितंबर से आप इन्हें लगाना शुरू कर सकते हैं। फिर भी अगर आप बहुत ही ज़्यादा गर्म जगह पे रहते हैं जहाँ पे आपको लगता है कि इतनी गर्मी है कि इनको डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रख सकते, तो आप ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पे मॉर्निंग थ्री फोर आवर्स की सनलाइट आए और उसके बाद सेमी शेड एरिया हो पर बहुत ही ब्राइट लाइट आए, क्योंकि ये लिलीज़ को अगर आप छाँव में रखेंगे तो ये इनके स्टेम्स बहुत लंबे हो जाएंगे और फ्लावर्स धीरे धीरे सिकुड़ने लगते हैं और जड़ भी गल जाती है। बाकी ये लिलीज़ दिखते तो फजी हैं लेकिन बिल्कुल भी डिमांडिंग नहीं है, इन्हें स्पेशल सॉइल या स्पेशल पीएच का सॉइल नहीं चाहिए। वाटरिंग के लिए बस ड्रेनेज का ध्यान रखना होता है और आप बहुत ही ईजीली इन्हें ग्रो कर सकते हैं और ऑलमोस्ट प्लास्टिक जैसे इनके फ्लावर्स आते हैं और बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। बल्ब को भी आप प्रिजर्व कर सकते हैं फ्रिज में, पर ये बहुत जल्दी सूख जाते हैं, तो आप इन्हें कोकोपीट, नम कोकोपीट वाली जगह पे रखें या फिर फ्रिज पर रखें। अगर आप इन्हें मंगा चुके हैं पर अभी ग्रो नहीं करना चाहते तो कुछ समय के लिए आप इन्हें प्रिजर्व भी रख सकते हैं। कुछ और चीज़ें ये ध्यान देने वाली हैं कि अगर आप इन लिलीज़ को उगाते हैं तो इनके बल्ब बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और बहुत ही जल्दी डैमेज हो जाते हैं। तो मिट्टी में किसी तरह का स्टोन, कांच, कोई नुकीला, कोई लकड़ी का टुकड़ा ऐसा कुछ ना हो, उन्हें पूरा क्लीन कर लें, उसके बाद ही इन्हें उगाएं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टाइम। अभी के लिए bye bye, happy gardening. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी छोड़ दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।